अस्सलाम वालेकुम। तो स्वागत है आप सभी का gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और फाइनली 2023 का न्यू लेटेस्ट और 100% सही तरीका मैं लेकर आ गई हूँ उर्दू में दरख्वास्त यानी कि एप्लीकेशन लिखने का। अगर आप लोगों का बोर्ड एग्ज़ाम 2023 में होने वाला है तो ये वीडियो सिर्फ आप लोगों के लिए है। बोर्ड एग्ज़ाम में हर साल 5 नंबर का पूछता है उर्दू में दरख्वास्त लिखने को, तो मैं नहीं चाहती कि आप लोग के हाथ से 5 नंबर यूं ही छूट जाए और इसीलिए मैं 2023 का न्यू और लेटेस्ट तरीका लेकर आ गई हूँ उर्दू में एप्लीकेशन लिखने का, दरख्वास्त लिखने का। हालांकि मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ इसके पिछले वाले सेशन में उर्दू में एप्लीकेशन लिखना, लेकिन आप लोग का बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहा था कि फिर से बता दीजिए, हम लोग का 2023 में एग्ज़ाम है तो हम लोग कैसे लिखेंगे। तो इसीलिए मैं नए नया और लेटेस्ट और 2023 का 100% सही तरीका लेकर आई हूँ, जो कि मैं आप लोग को बताने वाली हूँ। अगर इस तरीके से आप अपने बोर्ड एग्ज़ाम में उर्दू में दरख्वास्त लिखते हैं ना, तो मुझे आशा ही नहीं, पूर्ण विश्वास है कि जो एग्ज़ामिनर है, कॉपी चेक करने वाला, आपके लिखे हुए दरख्वास्त को देखते के साथ ही 5 नंबर दे देने वाला है। इसमें तो कोई शक ही नहीं है। आप लोगों के हाथ में, आप लोगों के मुट्ठी में डायरेक्ट 5 नंबर आ जाएगा, इसमें तो कोई शक ही नहीं है। इसलिए ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अंत तक वीडियो को कंप्लीट देखें बिना स्किप किए, ठीक। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी कि घंटी को दबाकर ऑल का ऑप्शन क्लिक कर लेना है। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का और ऑल लाइव क्लास का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचेगा। और उसके साथ साथ वीडियो को लाइक करना आप लोग को नहीं भूलना है और चारों तरफ शेयर कर देना है अपने पड़ोसी, अपने दोस्तों के पास जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर कर दीजिए, ठीक। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दरख्वास्त इंग्लिश में तो एप्लीकेशन बोला जाता है और हिंदी में आवेदन पत्र। तो हिंदी इंग्लिश में आप लोग दरख्वास्त एप्लीकेशन लिखना जानते होंगे, लेकिन अब बात आती है कि उर्दू में दरख्वास्त कैसे लिखें और 100% क्या सही तरीका है। तो चलिए समझते हैं। देखिए, जैसे कि लंबा चौड़ा आप लोग को दिखाई दे रहा होगा, मैं दरख्वास्त लिख दी हूँ उर्दू में और दो कलर के मार्कर से लिखी हूँ, एक ब्लैक कलर के मार्कर से लिखी हूँ और एक ब्लू कलर के मार्कर से लिखी हूँ। तो जो मैं ब्लैक कलर के मार्कर से जितने भी उर्दू के सेंटेंसेस को लिख दी हूँ ना, ये हर दरख्वास्त हर एप्लीकेशन में रहता है। चाहे आप किसी के पास भी दरख्वास्त क्यों ना लिख रहे हों, प्रिंसिपल के पास, हेडमास्टर के पास, अखबार एडिटर के पास, फूड कंट्रोलर के पास, या फिर किसी भी मुद्दे पर फीस माफ़ी के लिए, छुट्टी के लिए, नौकरी के लिए किसी के पास दरख्वास्त लिखिए या फिर किसी भी मुद्दे पर लिखिए, ये जो मैं ब्लैक कलर के मार्कर से उर्दू के सेंटेंसेस को लिख दी हूँ, ये हर दरख्वास्त हर एप्लीकेशन में रहता है। और उसके बाद से ये जो मैं ब्लू कलर के मार्कर से लिखी हूँ, ये मुद्दा चेंज होने पर चेंज होते रहता है, ठीक है। तो चलिए समझ लेते हैं। सबसे पहले तो दरख्वास्त लिखने की शुरुआत अपने पेज के दाएं तरफ से करना है। जैसा कि मैं देख सकते हैं, आप इसको पेज ही मान लीजिए एक तरह से, ठीक है। तो पेज के दाएं तरफ से स्टार्ट करना है और सबसे पहले आप लोगों को लिखना है बखिदमत जनाब। देख रहे हैं, ये ब्लैक कलर के मार्कर से है, ये हर दरख्वास्त में, हर एप्लीकेशन में रहेगा बखिदमत जनाब।
और बखिदमत जनाब के बाद अब जिसके पास आप लोगों को दरख्वास्त लिखना है, एप्लीकेशन लिखना है, उसका यहाँ पर नाम लिख देना है। जैसे कि मैं हेडमास्टर साहब के पास लिखी हूँ तो हेडमास्टर साहब लिख दी हूँ, बखिदमत जनाब हेडमास्टर साहब। अगर आप लोग प्रिंसिपल के पास लिख रहे हैं तो लिख दीजिए बखिदमत जनाब प्रिंसिपल साहब, लेकिन ये बखिदमत जनाब स्टार्टिंग में रहेगा हर दरख्वास्त में, ठीक है। और उसके बाद से आप लोगों को जिसके पास भी लिखना है दरख्वास्त उसका नाम लिख देना है। और फिर हेडमास्टर साहब जिस स्कूल के हेडमास्टर है या फिर जिस कॉलेज के हेडमास्टर है उस स्कूल या फिर कॉलेज का नाम लिख देना है। लेकिन यहाँ पर ध्यान दीजिए, जब आप लोग एग्ज़ाम में बैठकर एग्ज़ाम के समय, परीक्षा के समय अगर आप लोग दरख्वास्त लिख रहे हैं तो यहाँ पर स्कूल या फिर कॉलेज का नाम नहीं लिखना है, सिंपली सिर्फ गवर्नमेंट कॉलेज लिख देना है। अगर आप लोग एग्ज़ाम दे रहे हैं, एग्ज़ाम में बैठ कर लिख रहे हैं ना दरख्वास्त, तो फिर आप लोगों को कॉलेज या फिर स्कूल का नाम नहीं लिखना है, सिर्फ आप लोगों को लिख देना है गवर्नमेंट कॉलेज। और यहाँ पर शहर के जगह शहर का नाम भी नहीं लिखना है, अलिफ बे जिम डाल देना है, ठीक है। लेकिन अगर आप लोग सच में किसी हेडमास्टर साहब के पास दरख्वास्त लिख रहे हैं तब तो हेडमास्टर साहब जिस स्कूल के या फिर जिस कॉलेज के हेडमास्टर हैं उस कॉलेज या फिर स्कूल का नाम डाल देना है। लेकिन अगर आप लोग एग्ज़ाम में बैठ कर, परीक्षा में बैठ कर लिख रहे हैं दरख्वास्त, तो फिर सिर्फ गवर्नमेंट कॉलेज ही लिख दीजिएगा और अलिफ बे जिम डाल देना है, ठीक। अब आगे बढ़ते हैं, उसके बाद है मौजू। मौजू यानी कि टॉपिक, आप किस मुद्दे पर, किस टॉपिक पर ये दरख्वास्त यानी कि एप्लीकेशन हेडमास्टर साहब को लिखे हैं वो मौजू आप लोगों को लिख देना है, टॉपिक टॉपिक लिख देना है। देखिए मौजू ब्लैक कलर के मार्कर से है, यानी कि ये हर दरख्वास्त हर एप्लीकेशन में रहेगा, ठीक है। मौजू लिखकर डैश दे देना है और अपना मौजू यानी कि टॉपिक लिख देना है स्कूल की फ़ीस माफ़ी के लिए, यानी कि स्कूल का जो फ़ीस होता है उससे छुटकारा पाने के लिए, छुटकारा मतलब छुड़वाने के लिए, ठीक है। तो वही लिख दी हूँ मैं कि स्कूल की फ़ीस माफ़ी, और लास्ट में देखिए से ताल्लुक, ये भी ब्लैक कलर के मार्कर से है ना, तो ये भी हर हर दरख्वास्त हर एप्लीकेशन में रहेगा, लास्ट में से ताल्लुक लगाना ज़रूरी है। अब आप लोगों का मौजू टॉपिक कोई भी हो दरख्वास्त लिखने का, मान लीजिए आप लोग अखबार एडिटर के पास लिखे हैं दरख्वास्त कि मोहल्ले में बहुत ज़्यादा गुंडागर्दी हो रही है, तो उसी को अखबार में छपवाने के लिए, तो यहाँ पर मौजू लिखेंगे मोहल्ले में गुंडागर्दी से ताल्लुक। अब यहाँ पर मौजू आप लोग का चेंज हो जाएगा, यहाँ पर क्या लिखेंगे, मोहल्ले में गुंडागर्दी से ताल्लुक। लास्ट में से ताल्लुक लगाना ज़रूरी है, यही मैं आप लोगों को समझाने की कोशिश कर रही हूँ। मेरा अभी टॉपिक है, मौजू है स्कूल की फ़ीस माफ़ करवाना, तो इसीलिए मैं लिख दी हूँ स्कूल की फ़ीस माफ़ी से ताल्लुक। अगर आप लोगों का दूसरा कोई मौजू है तो आप लोग वो मौजू, वो टॉपिक यहाँ पर लिख दें, ठीक है। रीज़न लिखना है कि क्यों आप ये दरख्वास्त लिखे हैं, वो रीज़न आप लोगों को यहाँ पर लिख देना है, कारण, ठीक। और उसके बाद से एक लाइन नीचे चले आना है, जैसा कि मैं इतना स्पेस छोड़कर यहाँ पर लिखी हूँ जनाब आली, और फिर उसके बाद से ये एक्सक्लेमेशन मार्क आप लोगों को देना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। जनाब आली जिस तरह मैं लिखी हूँ इसी तरह आप लोगों को लिखना है। अब आगे बढ़िए, आगे लिखा हुआ है कि नहायत अदब के साथ अर्ज़ है कि, देखिए ये भी ब्लैक कलर के मार्कर से है, ये भी हर अप्लीकेशन हर दरख्वास्त में रहेगा।
किसी के पास भी क्यों ना लिख रहे हो, ये शुरुआत में आप लोग को लिखना ज़रूरी है। नहायत अदब के साथ अर्ज़ है कि, नहायत अदब के साथ अर्ज़ है कि इसको याद कर लीजिए, ये शुरुआत में आप लोगों के लिए लिखना ज़रूरी है, हर दरख्वास्त में रहता है, ठीक। और उसके बाद से नहायत अदब के साथ अर्ज़ है कि लिख लेने के बाद अब अपनी बातों को रखना है। जो भी आप जिस भी टॉपिक के ऊपर आप दरख्वास्त लिखे हैं, जैसे कि मैं लिखी हूँ स्कूल की फ़ीस माफ़ी के लिए, तो मैं स्कूल की फ़ीस क्यों माफ़ करवाना चाहती हूँ, रीज़न क्या है, बात क्या है आखिर, ये हर एक चीज़ मैं यहाँ पर लिखूँगी कि क्यों मैं स्कूल की फ़ीस माफ़ करवाना चाहती हूँ, और जो भी मैं बात हेडमास्टर साहब से कहना चाहती हूँ वो हर एक चीज़ मैं यहाँ पर लिख दूँगी। और इसी तरह आप लोगों को भी करना है, जिस भी मुद्दे पर आप लोग दरख्वास्त लिख रहे हैं उस मुद्दे के बारे में क्यों, मान लीजिए आप लोग नौकरी लेना चाहते हैं तो क्यों नौकरी लेना चाहते हैं, आपके अंदर क्या काबिलियत है, ये हर एक चीज़ यहाँ पर लिख कर बता दीजिए। छुट्टी लेना चाहते हैं तो आप लोग का मौजू है, मौजू है छुट्टी से ताल्लुक़, तो क्यों छुट्टी लेना चाहते हैं, यहाँ पर रीज़न लिखना होता है, यानी कि यहाँ पर आप अपनी बातों को लिख कर बताएंगे हेडमास्टर साहब से। तो जैसे कि मैं लिख दी हूँ, देखिए क्या लिखी हूँ, लिखी हूँ कि नहायत अदब के साथ अर्ज़ है कि मैं आपके स्कूल में 10वीं क्लास का तालिब इल्म हूँ। देखिए कितना सिंपल और साधारण लफ्ज़ों का यूज़ करके और सुंदर तरीके से लिखी हूँ। मैं आपके स्कूल में 10वीं क्लास का तालिब इल्म हूँ। मेरे वालिद प्राइवेट फॉर्म में मुलाजिम हैं। मेरे वालिद यानी कि मेरे पिताजी जो है ना, प्राइवेट फॉर्म में मुलाजिम हैं, यानी कि प्राइवेट फॉर्म में नौकरी करते हैं, काम करने के लिए जाते हैं। लेकिन कुछ दिनों से मेरे वालिद बहुत तेज़ बीमार हैं, जिसके वजह से वह ना तो मुलाजमत करने के लिए गए और ना ही स्कूल फ़ीस दे पाए। ठीक है, मेरे वालिद जो है ना, पिताजी, वो बहुत तेज़ बीमार है कुछ दिनों से, जिसकी वजह से ना तो वो नौकरी करने के लिए गए और ना ही आपके स्कूल की फ़ीस दे पाए। लिहाजा आपसे पुरखुलूस गुजारिश है कि, अब देखिए ये जो लिहाजा आपसे पुरखुलूस गुजारिश है कि ये जो सेंटेंस है ये आप लोगों को याद कर लेना है, ये हर दरख्वास्त हर एप्लीकेशन में रहेगा। लिहाजा आपसे पुरखुलूस गुजारिश है कि ये आप लोगों को याद कर लेना है। ठीक, मेरे वालिद की गरीबी और परेशानियों को मद्देनज़र रखते हुए मेरी महाना स्कूल फ़ीस मुआफ़ करने की ज़हमत फ़रमाए। कितना सिंपल, कितना मतलब आसान से लफ्ज़ों का यूज़ करके कितने सुंदर तरीके से मैं लिख दी हूँ। लिहाजा आपसे पुरखुलूस गुजारिश है कि मेरे वालिद की गरीबी और परेशानियों को मद्देनज़र रखते हुए मेरी महाना स्कूल फ़ीस, यानी कि मेरी जो मंथली स्कूल फ़ीस है, एक महीने का स्कूल फ़ीस, उसको मुआफ़ करने की ज़हमत फ़रमाएँ। ठीक, यहाँ तक हो गया, बात रख दिए। अब लास्ट में आप लोगों को लिख देना है, इसके लिए मैं आपका दिल से शुक्रगुजार रहूँगी। ये भी हर दरख्वास्त हर एप्लीकेशन में रहेगा, लास्ट में ये लिखना ज़रूरी होता है। ये ब्लैक कलर के मार्कर से लिखा हुआ है, यानी कि ये हर दरख्वास्त में लिखा जाएगा। इसके लिए मैं आपका दिल से शुक्रगुजार रहूँगी, या फिर इसके लिए मैं आपका दिल से शुक्रगुजार रहूँगा, अगर आप मेल है तो लिखेंगे। ठीक है, तो यहाँ तक समझ में आ गया। अब आप लोगों को आ जाना है पेज के बाएँ तरफ नीचे यहाँ पर और लिखना है आपका फर्मा बरदार। अब आप लोगों को पेज के बाएं तरफ चले जाना है नीचे, जैसे कि मैं लिख दी हूँ यहाँ पर, और लिखना है आपका फर्मा बरदार।
लिखकर आप लोग को अपना नाम नहीं डालना है, नाम के जगह अलिफ बे जिम डाल देना है। जैसे कि मैं लिख दी हूँ अलिफ बे जिम, ठीक है, क्योंकि मैं आप लोग को बार बार बता रही हूँ एग्ज़ाम में जब आप लोग दरख्वास्त लिख रहे होते हैं तो नाम लिखना अलाउ नहीं होता है, इसीलिए आप नाम के जगह अलिफ बे जिम डाल देंगे। लेकिन अगर आप सच में किसी के पास दरख्वास्त लिख रहे हैं तब आप आपका फर्मा बरदार लिखकर आप अपना नाम डाल सकते हैं, और डालना ही पड़ेगा क्योंकि आप सच में लिख रहे हैं दरख्वास्त। लेकिन अगर आप लोग परीक्षा दे रहे हैं और उस वक्त लिख रहे हैं दरख्वास्त तो नाम की जगह अलिफ बेजिम डाल देना है, क्लास की जगह क्लास नहीं डालना है, अलिफ ए बी सी डाल देंगे, और रोल नंबर के जगह एक्स वाई जेड भी डाल सकते हैं या फिर ए बी ए भी डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन रियल नहीं बताना है। यहाँ तक तो समझ में आ गया, लेकिन अभी एक चीज़ छूट रहा है जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो है डेट। डेट कहाँ डाला जाएगा, तो देखिए ठीक इसी के आप लोगों को दाएँ तरफ चले आना है, जहाँ पर ये लिखा गया है आपका फर्मा बरदार क्लास रोल नंबर, इसी के ठीक दाएँ तरफ आकर आप लोगों को लिखना है डेट, राइट हैंड साइड, ठीक है। अब डेट कौन सा लिखेंगे, अगर आप लोग एग्ज़ाम में बैठकर लिख रहे हैं ना दरख्वास्त तो आप कोई भी डेट डाल सकते हैं, जैसे कि मैं डाल दी अट्ठाईस सात दो हज़ार तीन, ठीक है। आप एग्ज़ाम में बैठकर लिख रहे हैं तो कोई भी डेट डाल सकते हैं, लेकिन ध्यान रहे अगर आप लोग सच में किसी के पास दरख्वास्त लिख रहे हैं तब आप लोगों को वही डेट डालना है, वही दिनांक डालना है जिस दिन आप लोग दरख्वास्त लिख रहे हो, ठीक। तो ये है हंड्रेड परसेंट सही तरीका उर्दू में दरख्वास्त लिखने का। I think आप लोगों को समझ में आ गया होगा। जितना भी मैं ब्लैक कलर के मार्कर से लिखी हूँ इसको याद कर लेना है, हर दरख्वास्त में रहेगा। और इसी तरीके को फॉलो करते हुए अगर आप लोग इसी तरीके से दरख्वास्त लिखते हैं उर्दू में अपने एग्ज़ाम में दो हज़ार तेईस के बोर्ड एग्ज़ाम में, तो मैं पूर्ण विश्वास के साथ कह रही हूँ आप लोगों से कि आप लोगों का पूरा का पूरा नंबर मिलने वाला है, एक परसेंट की भी कमी नहीं आएगी, ठीक है। तो I think आप लोगों को हर एक चीज़ समझ में आ गया होगा। कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, ले लीजिए फटाफट स्क्रीनशॉट। और आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों को जो कुछ भी समझाई उर्दू में दरख्वास्त लिखने का हंड्रेड परसेंट सही तरीका बताई, अगर समझ में आया तो वीडियो को लाइक तो बनता है, फटाफट वीडियो को लाइक करें अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो, और उसके बाद से चारों तरफ शेयर कर देना है अपने पड़ोस अपने दोस्तों के पास, जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर करें, आप लोग के जितने भी रिश्तेदार हैं चारों तरफ। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। सब्सक्राइब कर लेने के बाद बेल आइकन यानी कि घंटे को दबाकर ऑल का ऑप्शन क्लिक कर लेना है। तो चलिए फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।